इससे पहले हमने ग्रेविटेशन को देखा था और कॉलिजन को देखा था। आज हम केपलर्स लॉ को देखेंगे और सेंट्रल फोर्स को देखेंगे, ठीक है। अब हम केपलर्स लॉ देखते हैं, ठीक है। केपलर्स के तीन लॉ है, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, ठीक है। तीनों ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इससे क्वेश्चंस आते हैं। इसी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस आप जैम के जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर है उससे आप कर सकते हो, ठीक है। फर्स्ट लॉ क्या बोलते हैं? फर्स्ट लॉ ऑर्बिट के बारे में बताता है कि जो प्लैनेट होते हैं सन के अराउंड रिवॉल्व करते हैं हमारे सोलर सिस्टम में, उनका जो ऑर्बिट होता है वो इलिप्टिकल होता है, ठीक है। ये टू डी मोशन होता है और साथ में जो ऑर्बिट होता है आपको याद रखना है ये इलिप्टिकल होता है। आ, ये इस तरह से इलिप्स होता है। इलिप्स की ये वाली जो एक्सिस होती है उसको हम बोलते हैं मेजर एक्सिस, जिसको हम टू ए से डिनोट करते हैं, और ये वाली जो एक्सिस होती है उसको हम बोलते हैं माइनर एक्सिस, जिसको हम टू बी से डिनोट करते हैं। आपको इलिप्स का इक्वेशन पता होगी, इस तरह से होती है ना। तो इसमें जो ए बी होता है वो होता है सेमी मेजर माइनर एक्सिस और ए होता है हमारी सेमी मेजर एक्सिस, ठीक है। यहाँ पर दो डिस्टेंस की बात की जाती है, पेरीहीलियन और एपीहीलियन। पेरी मतलब पास, तो प्लैनेट जब सन के बिल्कुल पास में होता है वो वाले डिस्टेंस को हम बोलते हैं पेरीहीलियन, ठीक है। प्लैनेट जब सन से दूर होता है, ये प्लैनेट है और ये हमारा सन है, तो प्लैनेट सन से जब बहुत सबसे फारेस्ट डिस्टेंस होती है उसको हम बोलते हैं एपीहीलियन, ठीक है। इसी को यदि हम अर्थ के केस में देखते हैं तो उसको हम बोलते हैं पेरीजी और अप एपोजी, ठीक है। यदि अर्थ सन के पास में होता है तो उसको हम बोलते हैं पेरीजी, और जब सन अर्थ से दूर होता है तब उसको बोलते हैं एपोजी। आपको याद रखना है। यदि हम इसको फॉर्मूले की फॉर्म में देखते हैं तो आर वन are to बोलते हैं इसको। आर वन होता है ए वन माइनस सी और are to होता है ए वन प्लस ई, जहाँ ई क्या है, एसेंट्रिसिटी। इसको हम बाद में देखेंगे इसका फॉर्मूला क्या होता है, ये आपको याद रखना है। ई होता है एसेंट्रिसिटी और ई की वैल्यू बताती है कि ऑर्बिट की जो शेप है वो किस तरह से है, सर्कुलर है, इलिप्टिकल है, इस तरह से, ठीक है। अब हम इसके इंपॉर्टेंट केसेस देख लेते हैं जब एसेंट्रिसिटी की वैल्यू डिफरेंट डिफरेंट होती है एनर्जी के रिस्पेक्ट में, ठीक है। यदि एनर्जी की वैल्यू लेस देन जीरो है, इसका मतलब पार्टिकल है वो बाउंडेड मोशन तो करेगा, लेकिन शेप क्या होगी वो नहीं पता, तो शेप बताएगा कौन, एसेंट्रिसिटी की वैल्यू। यदि एसेंट्रिसिटी की वैल्यू जीरो है और एनर्जी की वैल्यू जीरो है तो हम एसेंट्रिसिटी की वैल्यू यहाँ पर जीरो पुट कर देंगे तो आर वन बराबर क्या हो जाएगा, are to. जब आर वन बराबर are to है इसका मतलब क्या हुआ, ये आर वन are to के बराबर है, इसका मतलब जो ऑर्बिट है वो क्या होगा, सर्कुलर ऑर्बिट होगा, ठीक है। और पार्टिकल तो बाउंडेड है, इसके अंदर बाउंड बाउंडेड मोशन करेगा। और यदि ई लेस देन जीरो है, एनर्जी की वैल्यू जीरो है, तो पार्टिकल तो बाउंडेड मोशन करेगा, लेकिन हमें शेप नहीं पता, तो ई एसेंट्रिसिटी की वैल्यू जीरो टू वन के बीच में, इसका मतलब R one is not equals to R two, तो ऑर्बिट का जो मोशन होगा, जो शेप होगी वो क्या होगी, इलिप्टिकल होगी, ठीक है। तो यदि ई लेस देन जीरो है तो पार्टिकल तो बाउंडेड मोशन करेगा, लेकिन एसेंट्रिसिटी की वैल्यू बताएगी कि ऑर्बिट का शेप कैसा होगा, ठीक है।
यदि एनर्जी की वैल्यू लेस देन जीरो नहीं है, ग्रेटर देन जीरो है, इसका मतलब पार्टिकल होगा वो अनबाउंडेड होगा, ठीक है। तो यहाँ पर एसेंट्रिसिटी की वैल्यू बताएगी, तो ई की वैल्यू वन कर देंगे यहाँ पर, तो एक तो आर वन क्या हो जाएगा जीरो और आर टू क्या होगा नॉन जीरो। तो यहाँ पर जो ऑर्बिट का शेप होगा वो पैराबॉलिक होगा। यदि ई की वैल्यू ग्रेटर देन वन है, ग्रेटर देन वन है, इसका मतलब क्या होगा, यहाँ पर जो पार्टिकल होगा वो हाइपरबोलिक होगा, ठीक है। तो इस ई की वैल्यू होती है, वैसे यहाँ पर अभी बता देती हूँ, one minus B square upon A square होती है। और जो एनर्जी होती है वो क्या होती है, माइनस का G M M upon two A. आपको याद रखना है यहाँ पर जो एनर्जी होती है, टोटल एनर्जी होती है वो होती है माइनस का G M capital M M upon two A, ठीक है। अब हम केपलर्स का सेकंड लॉ देखते हैं। सेकंड लॉ बोलता है कि एरियल वेलोसिटी, प्लैनेट की जो एरियल वेलोसिटी होती है कांस्टेंट रहती है पूरे ऑर्बिट में। प्लैनेट का जो ऑर्बिट होता है इलिप्टिकल ऑर्बिट, वहाँ पर प्लैनेट की एरियल वेलोसिटी कांस्टेंट रहती है। इसको किस तरह से निकालते हैं, इसको हम ड्राइव कर लेते हैं, D A by D T aerial velocity हो गई, ठीक है। डी बाई डी टी को हमने बाहर ले लिया और ए क्या होगा हमारा एरिया, तो एरिया यहाँ से निकाल लेंगे। ये इस तरह से ट्रायंगल बन गया ये, तो ट्रायंगल का एरिया होता है one by two base, base क्या हो जाएगा ये आर, और हाइट की हो गई इस तरह से आर, आर क्या होगा आर डेल थीटा, ये यहाँ पर हम डेल थीटा मान लेंगे, तो आर क्या हो गया आर डेल थीटा, ठीक है। तो आर स्क्वायर बाई टू हमने बाहर ले लिया, d theta by D T इस तरह से हो गया। अब हमने क्या किया, इसको एम से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। तो जैसे हम इसको एम से मल्टीप्लाई करेंगे तो देखो वन बाई टू तो बाहर आ गया, आ, ये हो जाएगा M R square d theta by D T हो गया ओमेगा, ठीक है, और ये एम नीचे, तो एम आर स्क्वायर ओमेगा क्या होता है एंगुलर मोमेंटम, ठीक है। जे क्या होगा, जे होता है हमारा आई ओमेगा, तो ये हो जाएगा हमारा जे, या फिर हम इसको एल भी बोलते हैं, तो एल हो जाएगा ये, तो एल अपॉन टू एम हो जाएगा हमारी एरियल वेलोसिटी। हमें पता है एरियल वेलोसिटी कांस्टेंट होती है, तो मतलब इसका मतलब क्या हुआ, एल अपॉन टू एम भी क्या होगा कांस्टेंट होगा। एम तो कांस्टेंट है, टू कांस्टेंट है, तो मतलब एल भी क्या होगा यहाँ पर कांस्टेंट। तो आपको दो चीज़ें याद रखनी है कि जो प्लैनेट होता है वो टू डी मोशन करता है, ठीक है, इनका जो ऑर्बिट होता है वो इलिप्टिकल ऑर्बिट होता है, और यहाँ पर एंगुलर मोमेंटम क्या होता है कांस्टेंट रहता है। एंगुलर मोमेंटम कांस्टेंट रहने का मतलब यह है कि यहाँ पर टॉर्क भी क्या होता है जीरो होता है, ठीक है। अब हम केपलर्स का थर्ड लॉ देखते हैं, ठीक है। ये टाइम पीरियड और सेमी मेजर एक्सिस से रिलेटेड होता है। ये किसी भी प्लेनेट की टाइम पीरियड को बताता है कि उसका टाइम पीरियड क्या है, किस तरह से वो रिवॉल्व करेगा इलिप्टिकल ऑर्बिट में, कितना टाइम लेगा वो, ठीक है। तो टाइम पीरियड का स्क्वायर हमेशा इस प्रोपोर्शनल होता है सेमी मेजर एक्सिस के क्यूब के, ठीक है। यदि हमें किसी भी प्लेनेट के ऑर्बिट का सेमी मेजर एक्सिस पता है तो हम उसका टाइम पीरियड निकाल सकते हैं इस वाले फॉर्मूले से। यदि दो प्लेनेट गिवन है और आपको उसका अलग अलग प्लेनेट का मास अलग अलग है तो आप ये वाला फॉर्मूला यूज़ कर सकते हो टाइम पीरियड निकालने के लिए, ठीक है। तो T one upon T two का square equals to A one का cube upon M one, A two का cube cube upon में एम टू, ठीक है। तो ये वाला फॉर्मूला आप यूज़ कर सकते हो, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है टाइम पीरियड निकालने के लिए किसी भी प्लेनेट का, ठीक है। अब हम सेंट्रल फोर्स की बात करते हैं। तो सेंट्रल फोर्स क्या होता है? Central force is a force that is acting on object, जो कि ऑब्जेक्ट पर एक्ट करता है, which is directed along the line joining the object and origin. तो सेंट्रल फोर्स क्या होता है? बेसिकली सेंट्रल फोर्स ऐसा फोर्स होता है जो कि आर पर डिपेंड करता है। तो जहाँ पर भी आप फोर्स देखोगे जो आर पर डिपेंड कर रहा है तो हम उसको सेंट्रल फोर्स बोल सकते हैं। एग्जाम्पल है gravitational force, spring force, electrostatic force, ठीक है। एफ आर क्योंकि फोर्स है तो हम वेक्टर से डिनोट करेंगे, F R equals to F R R cap, ठीक है। तो ऐसा फोर्स जो कि आर पे डिपेंड कर रहा है, जो सेंट्रल फोर्स होते हैं वो कंजर्वेटिव फोर्स होते हैं। कंजर्वेटिव का मतलब क्या हुआ, एफ इक्वल्स टू होता है माइनस का del U upon del R, ठीक है। तो यहाँ पर हम एफ को और यू को इस तरह से लिख सकते हैं। यहाँ पर यू क्या है, पोटेंशियल एनर्जी है, ठीक है। तो हम सेंट्रल फोर्स की इक्वेशन देखते हैं। सेंट्रल फोर्स की इक्वेशन देखने से पहले हम यहाँ पर सेंट्रल पोटेंशियल, जिसको हम इफेक्टिव पोटेंशियल भी बोलते हैं, उसको देखते हैं, ठीक है। तो वी आर क्या होता है, नॉर्मल जो हमारा पोटेंशियल होता है वो, ठीक है। जब उसको हम ऐड करते हैं J square upon two M R square से, तो ये क्या बन जाता है, वी इफेक्टिव बन जाता है। ये हम क्यों करते हैं, जब भी हमारा मोशन टू डी मोशन होता है तो हमको डिफिकल्टी होती है इक्वेशंस को सॉल्व करने में, ठीक है। तो हम इसको वन डी में कन्वर्ट कर देते हैं, और वन डी में किस तरह से कन्वर्ट करते हैं, इस तरह से। तो वन डी में जो हमारा पोटेंशियल होता है वो होता है इफेक्टिव पोटेंशियल, और ये क्या होता है, V R plus J square upon two M R square, ठीक है। एफ इफेक्टिव क्या हो जाएगा अब, एफ इफेक्टिव हो जाएगा माइनस का D V effective upon D R, ठीक है। अब हम सेंट्रल फोर्स की इक्वेशन देखते हैं, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इक्वेशन है, जब आपके एग्जाम में सेंट्रल फोर्स से क्वेश्चन आता है तो यहाँ से आने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है। क्या होती है, D two U upon D theta square plus U equals to minus का M F upon L square U square, जहाँ एल क्या होता है, एंगुलर मोमेंटम होता है, यू क्या होता है, वन बाई आर होता है। हमको पता है जो फोर्स है वो आर पर डिपेंडेंट है, तो आर टर्म तो आएगी, तो वहाँ पर जो आर होगी हम उसको कहाँ किससे रिप्लेस कर देंगे, वन बाई यू से, या फिर हम बोल सकते हैं यू क्या होता है, वन बाई आर होता है, ठीक है। यहाँ पर हम यू के फॉर्म में सेंट्रल फोर्स की इक्वेशन लिखते हैं। अब क्वेश्चन किस तरह से बन सकते हैं, यहाँ दो तरीके से क्वेश्चन बन सकते हैं, या फिर आपको एफ गिवन होगा, ठीक है, तो आप यहाँ पर एफ को पुट कर दोगे और यू और थीटा की टर्म्स में यहाँ पर आपका आंसर आ जाएगा, या फिर आपको यू और थीटा दे सकते हैं तो आपसे क्या पूछ सकते हैं, एफ पूछ सकते हैं। यदि आपको आर थीटा या फिर यू थीटा गिवन है तो आपको यहाँ पर एफ निकालना पूछ सकते हैं। थोड़ा सा लेंदी हो जाता है क्योंकि ये हमारी टू की पावर में हमारी ये डिफरेंशियल इक्वेशन हो गई, ठीक है, सेकेंड डेरिवेटिव हो गया यहाँ पर। तो इसको आप किस तरह से याद रख सकते हो, इसकी एक ट्रिक है, उसको हम देख लेते हैं। यदि आपको फोर्स गिवन है इस तरह से, यदि फोर्स जो है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है आर स्क्वायर के, ठीक है, जैसे कि हमारे इलेक्ट्रोस्टैटिक में होता है या फिर ग्रेविटेशनल फोर्स में होता है, यदि फोर्स इस तरह से है तो ये इक्वेशन इस तरह से बन जाएगी, ठीक है। हम एफ को यहाँ, एफ की वैल्यू यहाँ पर पुट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बचेगा, सिर्फ माइनस का M K upon L square plus में आएगा यहाँ पर, ठीक है।
ये आएगा जब हम इसको सॉल्व करेंगे ना तो यू की ये वैल्यू आती है, क्या आती है, यू इक्वल्स टू या फिर one by R equals to होता है M K upon L square one plus E cos theta plus theta naught. यदि थीटा नॉट की वैल्यू जीरो होती है ना तो यू या फिर वन बाई आर की वैल्यू होती है M K upon L square one plus E cos theta, ठीक है। आपको ये याद रखनी है, यू की वैल्यू या फिर वन बाई आर की वैल्यू होती है M K upon L square one plus E cos theta. एक तो ये आता है। दूसरा, यदि हमको आर और थीटा गिवन है, आर थीटा भी किस तरह से, कॉस और साइन की फॉर्म में, यानी आर की पावर एन इक्वल्स टू है कॉस एन थीटा या फिर आर की पावर एन इक्वल्स टू है ए साइन एन थीटा, तब हम क्या करते हैं, जो फोर्स आता है वो इस तरह से होता है, ठीक है। आप यहाँ पर एलिमिनेट एलिमिनेशन मेथड लगाकर भी यहाँ पर आप डायरेक्ट आंसर देख सकते हो कि फोर्स और आर में क्या रिलेशन है। यहाँ पर जो फोर्स निकलता है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है आर की power two N plus three के, ठीक है। तो आप ऑप्शन में देख सकते हो, जब आपको इस तरह से आर और थीटा गिवन है कॉस और साइन की फॉर्म में, तब आप देख सकते हो फोर्स और आर में क्या रिलेशन है और वो वाला आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर फोर्स क्या होता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है आर की power two N plus three के, ठीक है। यहाँ पर आपको आर की पावर देखनी होती है, तो आर की पावर क्या है, टू एन प्लस थ्री, ठीक है। अब हम इसेंट्रिसिटी देख लेते हैं। इसेंट्रिसिटी होता है ई। इलिप्स में हमने देखा था कि इसेंट्रिसिटी जो होती है वो रूट में one minus B square upon A square होती है। यहाँ पर जो बी है वो है सेमी माइनर एक्सिस और ए है हमारा सेमी मेजर एक्सिस, ठीक है। और इसेंट्रिसिटी इस तरह से निकालते हैं। लेकिन यदि हमको ई और एंगुलर मोमेंटम की फॉर्म में ई निकाल एसेंट्रिसिटी निकालनी है तो क्या होती है, रूट में one plus two E L square upon M K square, ठीक है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, आपसे ये ई और एल ये सब देखकर आपको एसेंट्रिसिटी पूछ सकते हैं, या फिर आपको एसेंट्रिसिटी देखिए यहाँ पर टोटल एनर्जी कितनी होगी सिस्टम की वो पूछ सकते हैं, ठीक है। तो आपको दोनों याद रखने हैं। यहाँ पर के क्या है, हमको पता है कि हमने फोर्स इक्वल्स टू क्या लिखा था, माइनस का के अपॉन एन आर स्क्वायर, ठीक है। ग्रेविटेशनल फोर्स में यहाँ पर के क्या हो जाएगा, G M one M two हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको के की जगह ये वाली वैल्यू पुट करनी है, ठीक है। अब हम सैटेलाइट की कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूला देख लेते हैं कि काफ़ी क्वेश्चन सैटेलाइट से भी आते हैं, ठीक है। जैसे मान लो ये हमारा अर्थ है जिसका मास एम है, रेडियस आर है। यहाँ पर कोई सैटेलाइट है जिसको हमको एस्केप करवाना है अर्थ से, तो मिनिमम जो वेलोसिटी रिक्वायर्ड होती है उसको हम बोलते हैं एस्केप वेलोसिटी। एस्केप वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है वैसे तो v इक्वल्स टू रूट पे two G M upon R plus V infinity का स्क्वायर, ठीक है। लेकिन यदि हम एस्केप वेलोसिटी बोल रहे हैं, मिनिमम वेलोसिटी बोल रहे हैं, तो यहाँ पर वी इन्फिनिटी की वैल्यू हम जीरो रखते हैं। तो एस्केप वेलोसिटी जो है, मिनिमम वेलोसिटी जो होती है वो होती है रूट में two G M upon R. यहाँ एम क्या है हमारा मास ऑफ अर्थ, वैसे हम अर्थ ही लेते हैं, और स्मॉल आर क्या है, डिस्टेंस फ्रॉम द सेंटर, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस आर भी हो सकती है और स्मॉल आर भी हो सकती है, ठीक है। यहाँ से सेंटर से उस ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस हम यहाँ पर देखते हैं।
ऑर्बिटल वेलोसिटी, ऑर्बिटल वेलोसिटी क्या होती है? जैसे मान लो ये अर्थ है, कोई यहाँ पर सैटेलाइट है, वो यहाँ पर ऑर्बिट में मूव कर रही है, तो उसकी जो वेलोसिटी होगी उसको हम ऑर्बिटल वेलोसिटी बोलते हैं। वो कितनी होती है? रूट में जी एम अपॉन आर। या आर क्या है? वही हमारी सेंटर से उस ऑब्जेक्ट की इसकी डिस्टेंस, ठीक है। एस के वेलोसिटी और ऑर्बिटल वेलोसिटी में रिलेशन पूछ लेते हैं। देखो यहाँ पर रूट टू है सिर्फ और ये पूरा क्या है, वी नॉट ही है, तो वी ई, वी ई जो एस के वेलोसिटी होती है वो इक्वल्स टू होती है रूट टू वी नॉट की, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, ये भी इंपॉर्टेंट है। यहाँ टाइम पीरियड ऑफ रिवॉल्यूशन पूछते हैं तो हमको पता है केपलर्स का थर्ड लॉ प्लेनेट के टाइम पीरियड को बता देता है यदि हमको सेमी मेजर एक्सिस पता है तो। ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, आप वो भी याद कर सकते हो जो मैंने ये बताया था आपको, ये वाला फॉर्मूला भी आप याद रख सकते हो। लेकिन यदि आपको इक्वल्स टू में याद रखना है तो ये वाला फॉर्मूला आपको याद रखना चाहिए, ठीक है। तो टी स्क्वायर होता है two M A cube upon G M, two pi A cube upon G M, ये हमारा टाइम पीरियड वाला फॉर्मूला है, ठीक है। यहाँ पर हमको ए पता है, एम पता है, तो हम किसी भी प्लेनेट का टाइम पीरियड ऑफ रिवॉल्यूशन निकाल सकते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं एनर्जी के बारे में, ठीक है। कोई भी सैटेलाइट है या फिर कोई भी प्लेनेट है वो रिवॉल्व कर रहा है, ठीक है, किसी ऑर्बिट में रिवॉल्व कर रहा है, तो इसकी टोटल एनर्जी क्या होती है? हमें पता है टोटल एनर्जी होती है kinetic energy and the potential energy. Kinetic energy क्या होती है? हाफ एम वी स्क्वायर, ठीक है। और पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है? पोटेंशियल एनर्जी माइनस में होती है हमेशा, माइनस का G M one M two upon R, ठीक है। यहाँ पर जो वी होगी वो हमारी ऑर्बिट वाली वेलोसिटी होगी, ऑर्बिटल वेलोसिटी होगी। हम ऑर्बिटल वेलोसिटी यहाँ पर पुट कर देंगे। क्या होती है ऑर्बिटल वेलोसिटी? ऑर्बिटल वेलोसिटी होती है रूट में जी एम अपॉन आर. जैसे हम इसको यहाँ पर पुट कर देंगे तो ये क्या आ जाएगा, जी एम, देख लेते हैं यहाँ पर, जैसे पुट करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा G M M upon two R minus का G M M upon R. इसको सॉल्व कर लेंगे तो माइनस का G M M upon two R आएगा यहाँ पर, ठीक है। आपको याद रखना है तो टोटल एनर्जी होती है उसकी यहाँ पर अपॉन में टू आता है, ठीक है। तो माइनस का G M small M upon two R किसी भी सैटेलाइट की टोटल एनर्जी है, ठीक है। यहाँ पर जो वी रखते हैं वो ऑर्बिटल वेलोसिटी रखते हैं, ठीक है। इस तरह से आपको सैटेलाइट की इंपॉर्टेंट फॉर्मूले याद रखने हैं जिसमें एस्केप वेलोसिटी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और इनका जो रिलेशन होता है ये इंपॉर्टेंट है, साथ में टोटल एनर्जी के में जो G M one M two upon two R आता है ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। So that is it from my side. If you like my video, subscribe to my channel, press the bell icon, thumbs up button. Thank you.